कोहली जी, कोहली जी बात सुनो, और क्या चाहते हो मुकाम अपना। कोहली जी और क्या चाहते हो मुकाम अपना, कह तो दिया जिंदगी हो आप।
डूबे तरिए या मरिए चक दे हो चक दे इंडिया।
Virat Kohli is my favourite player. मैं स्पेशली उनके लिए यहाँ पर मैच देखने आई थी because I wanted to see him.
आप कोहली को कब से फॉलो कर रही हैं और उनकी कितनी बड़ी फैन हैं?
दिल धड़कने के लिए पहली नजर काफी होती है। पहली नजर मिली वहीं पर दिल धड़क गया, वहीं पर I was like इस बंदे में कोई बात है। बैटिंग देखने के लिए मिली जब नेक्स्ट डे, ये एक दिन पहले बाउंड्री के पास देखा था, और दूसरे दिन जो है ना एक मैच था उनका जिसमें अफगानिस्तान वर्सेस हिंदुस्तान था। सो, उसमें जब बैटिंग देखी ना, I just got crazy, मैं उनकी डाई हार्ट फैन बन गई। फिर अब चाहे उनका बर्थडे हो या कोई भी पोस्ट हो, हर जगह पर टैग करना है, उनका नाम लिखना है। अब मेरे कैप्शंस भी आजकल हिंदी में होते हैं सोशल मीडिया पर।
बिल्कुल, आप हिंदी में लिखती हैं उसको या फिर इंग्लिश में?
मुझे लिखना नहीं आता है, मैं गूगल ट्रांसलेट से लिखती हूँ, उसमें भी कभी वो ग्रामर में गड़बड़ हो जाती है। सो, मेरे फैंस अक्सर कहते हैं कि ये सही से नहीं लिखा है, उनका बस पढ़ा तो जा रहा है ना, ग्रामर में थोड़ा सा इश्यू होता है।
बिल्कुल। आप श्रीलंका गई थी, आप बता रही थी कि किस तरीके से आपने वहां पे मैच देखा, विराट कोहली को आपने वहां पर देखा, लेकिन एक जो चीज जो पूरी दुनिया ने देखी वो ये कि आपके एक गाल पर पाकिस्तान का झंडा था तो दूसरे में भारत का। अमूमन ऐसा देखने को नहीं मिलता है।
ऐसा हर कोई कर भी नहीं सकता है, क्योंकि अपने दिल की बात पूरी दुनिया के सामने मानने के लिए ना फिल्मों में बड़ा फेमस डायलॉग है, जिगर चाहिए। सो वो मेरे पास है। और सच्चाई और अच्छाई की बात पूरी दुनिया के साथ मानने में कोई हर्ज नहीं है। डर किस बात का, प्यार ही तो बांट रहे।
बिल्कुल। और यहाँ पे आफ्टर द मैच एक, अ, किसी ने इंटरव्यू लिया था, आप उस इंटरव्यू में कह रही थी जिसमें एक शख्स ने आपसे कहा कि आप विराट कोहली के फैन हैं, फिर आप कहती हैं कि चचा पड़ोसियों से प्यार करना कुछ गलत तो नहीं है। इतने सारे पाकिस्तानी क्रिकेट फैंस के बीच में ये कहना आपको डर नहीं लगा?
बिल्कुल भी डर नहीं लगा। हमारा पाकिस्तान श्रीलंका से हार गया तो मैंने उन्हीं चचा को कांटेक्ट किया, मैंने कहा जी चचा वापस जा रहे हैं क्या? बोला हाँ पाकिस्तानी टीम हार गई है, I am going back. तो मैंने उनको एक बात कही, मैंने कहा चाचा अपनी टीम हार गई तो चलो ना पड़ोसियों को सपोर्ट करने चलते हैं, आज बांग्लादेश वर्सेस हिंदुस्तान।
बिल्कुल, उस दिन के मैच के बाद, उस क्लिप के वायरल होने के बाद से आपको किस तरीके के मैसेजेस आ रहे हैं, क्या कह रहे हैं आपको लोग?
मुझे इंडिया से जितना भी मैसेज आ रहा है, पूरा हिंदुस्तान हैरान है कि किसी पाकिस्तानी के दिल में उनके लिए प्यार कैसे है। सो, ऐसा प्यार बहुत सारे लोगों के दिल में है, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। I don't know why, but प्यार जताने में कोई हर्ज नहीं, इट्स नेवर टू लेट।
कोई मैच या फिर कोई इनिंग्स जो आपको उनकी सबसे अच्छी लगी हो, जो आज तक याद हो?
Seventy first century against Afghanistan कभी भी नहीं भूल सकती। मैंने अपनी लाइफ में ऐसी सेंचुरी कभी भी नहीं देखी थी।
हर एक फैन का ना फ़िज़ा सपना होता है कि वो अपने आइडल से पांच मिनट इस जीवन में तो मिल ही ले। अगर वो पांच मिनट आपको मिल जाए और विराट कोहली उन पांच मिनट के लिए आपके सामने हो तो आप क्या कहेंगी? और अगर वो घूमने जाए आपके साथ एक दिन के लिए तो आप पाकिस्तान में उन्हें कहाँ कहाँ घुमाएंगी और क्या क्या खिलाएंगी?
I would take him to Islamabad. Islamabad बहुत प्यारा है और इस्लामाबाद से आगे हमारी एक जगह है खूबसूरत सी स्कर्दू बल्तिस्तान, चाइना बॉर्डर के पास। वहां पर झील का किनारा है और I would offer him a breakfast over there, you know, चाय पराठा, टिपिकल देसी वाला।
देसी खाना पाकिस्तान का, बिल्कुल।
यस।
लेकिन मेरे पहले सवाल का जवाब नहीं दिया आपने कि पांच मिनट मिल जाए, सिर्फ पांच मिनट दिन के, एक दिन मिलने का मौका मिले।
आप पांच मिनट की बात कर रही हैं, मुझे मुझे सिर्फ एक मिनट चाहिए। एक मिनट में मैं मैक्सिमम उनके साथ चार रील्स बनाना चाहूंगी। एक रील जिसमें हम दोनों ऐसे करेंगे साथ में, और दूसरी रील जो मेरा स्टाइल है ऐसे, and the song would be on this Chak De India. So यही मैं उनके साथ रील बनाना चाहती हूँ।
अरे वाह!
फिलहाल तो आपने देखा होगा मैं जाली तक तो पहुंच ही गई हूँ, अब जाली पार कैसी होगी इसका पता नहीं है।
फर्ज करिए कि ये इंटरव्यू विराट कोहली देख रहे हैं, तो विराट कोहली को आप क्या कहना चाहेंगी?
कोहली जी प्लीज मेरी बात सुने, कोहली जी प्लीज मेरी बात सुने। आप हर मैच में सेंचुरी तो करते ही हैं, पर प्लीज मेरे साथ एक रील बना दें चक दे इंडिया पे, ऐसे करके और फिर ऐसे करके। यही मेरा सपना है, यही मेरी अचीवमेंट होगी।
अच्छा, ये बताइए कि आपके घर वाले भी क्या क्रिकेट का शौक रखते हैं?
मेरे घर वाले क्रिकेट को पसंद करते हैं और वो ये जानते हैं कि अ, कि कोहली जी जो हैं बड़े ही स्ट्रॉन्ग प्लेयर हैं। सो जब हम मैच देख रहे होते हैं ना घर में, मेरी पूरी टीम पाकिस्तानी है मेरे घर वालों की, मैं अकेली बैठ के ना कोहली जी की टीम को सपोर्ट कर रही होती हूँ कि मैं पड़ोसियों के साथ।
तो आप कोहली जी की टीम को सपोर्ट करती हैं या सिर्फ कोहली को सपोर्ट करती हैं?
अ, कोहली जी पर ज्यादा एक्सपेक्टेशंस हैं। प्लेयर सब अच्छे हैं, रोहित जी, के एल, हार्दिक जी सब अच्छे हैं, लेकिन ज्यादा आपका फेवरेट कोई एक ही होता है ना, हर कोई फेवरेट नहीं होता है।
आपको क्रिकेट का शौक कब से लगा?
शौक बचपन से ही था, पर पिछले साल जो उनकी सेंचुरी देखी थी ना, उससे फिर वो शौक वापस लौट आया। अब मतलब कि जितने भी बिजी स्केड्यूल थे सब कैंसिल किए, सब मैं एडवर्टाइजमेंट करती हूँ, इन्फ्लुएंसर हूँ, मेरे सारे शूट इस महीने के लिए कैंसिल है। हम लाइक मुझे मैच देखना है और मैं बैक टू बैक ट्रैवल करी हूँ। मैं वापस दुबई चली गई थी, अब मैं फिर वापस श्रीलंका आई हूँ।
कोहली के अलावा और कौन कौन पसंद है आपको?
रोहित जी कैप्टन बहुत अच्छे मतलब कैप्टन है।
अच्छा।
स्पेशली वो जिस सीक्वेंस में बैट्समैन को भेजते हैं ना कि वन डाउन जाना है, टू डाउन जाना है, उनका वो सीक्वेंस का स्टाइल मुझे बहुत पसंद है क्योंकि उनका वो डिसीजन बिल्कुल सही होता है।
आपकी पसंद को लेकर आपके फ्रेंड्स या आपके आसपास वाले लोग वो क्या कहते हैं?
ऊपर ऊपर से तो मुझे थोड़ा थोड़ा गुस्सा करते हैं कि why Kohli, why not other players, लेकिन मन ही मन में वो सब भी उनके फैन है। मैंने इनके इंस्टाग्राम देखे, फॉलो कर रखा है उन्होंने कोहली जी को, पर वो मानना नहीं चाहते हैं। I don't know why, maybe ego.
Virat Kohli को कोई मैसेज देना चाहेंगी आप?
Kohli ji, I will see you one day for sure.
फ़िज़ा, अगर विराट कोहली को कुछ कहना चाहेंगी आप संगीत के जरिए, म्यूजिक के जरिए या फिर शायरी के जरिए, तो आप क्या कहेंगी?
कोहली जी, कोहली जी बात सुनो, और क्या चाहते हो मुकाम अपना। कोहली जी और क्या चाहते हो मुकाम अपना, कह तो दिया जिंदगी हो आप।